वेलकम एवरिवन टू आवर यूटूब चैनल आज के विडियो में कोईफिशेंट ओफ को रिलेशन एंड रिग्रीशन लाइन ये टोपिक का प्रोब्लेम नंबर 10 स्टडी करेंगे तो देखे जो प्रोब्लेम आज हमें सॉल करना है वो आपके सामने है आप कहोंगे ये कैसा प्रोब्लेम है इसके पहले हमने जो प्रोब्लेम सॉल किये थे वो तो अलग थे लेकिन ये क्यों अलग है वो इसलिए क्योंकि ये एक रिवर्स प्रोब्लेम है आप इसको रिवर्स दी है और उसका यूज करके हमें coefficient of correlation find out करना है mean values भी find out करना है ठीक है तो इसलिए आप इसको reverse problem बोल सकते हैं exam में exam में ज़ादा तर time जब ये problem आता है ना तो exam में number of students solve नहीं कर पाता है उसका reason बिलकुल simple सा reason है क्योंकि ये reverse problem है इसलिए number of students की इस type के problem की practice नहीं होती practice नहीं करने से ये problem exam में solve नहीं होगा लेकिन ध्यान में रखो ये important problem है ये problem या इस type के problem generally exam में repeat होते हैं coefficient of correlation में दो ही type के problem आता हैं first type के problem वो जो इसके पहले हमने लिए जिसमें x and y का data दिया होता है और दूसरे type के ये type के problem है यहां इसकी practice करो तो चलो अब यहां start करेंगे और कैसे क्या find out करेंगे देखो यहां पर दो lines देखो question में हम पढ़ेंगे दो lines of regression की equation दी है two lines of regression are given by देखो two equations 8x minus 10y plus 66 and 40x minus 18y equal to 214 तो given हम equations यहां लिख लेंगे given two lines of regression ठीक है नए ऐसी equation दी है ठीक है इसको हम equation number 1 कहेंगे इसको हम equation number 2 कहेंगे यह दो lines that is two lines of regression equation की equation दी है और यहां पर क्या दिया है if sigma square x equal to y equal to 9 it means यहां पर variance of x दिया हुआ है और यहां पर देखो कुछ हमें चीजे find out करने के बोला है सबसे पहले mean values of x and y it means mean values याने x bar y bar जो generally x and y का data होता है तब भी हम find करते हैं न वही वला mean values of x and y मतलब x bar y bar उसके बाद coefficient of correlation between x and y it means smaller वो हमें find out करना है standard deviation of y it means sigma y and variance of y it means sigma square y जैसे यहां पर sigma square x दिया है तो यह variance of x हो गया वैसे हमें variance of y याने sigma square y find out करना है ठीक है ओके तो यहां पर हम पहले देखो हमने given lines of regression यहां लिख लिया है तो हम यहां statement में लिख लेंगे since x bar y bar is a common point of the two regression line ठीक है तो यही x bar y bar अब हमें find out करना है तो कैसे find out करेंगे देखो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा तो हम यहां लिख लेंगे 8 x bar minus 10 y bar और यह जो 66 है उसको उधर shift करो minus 66 उसके बाद यह 40 x bar minus 18 y bar equal to 214 ठीक है दोनों equations में बस हमें बस एक ही काम करना था जो already x and y के form में दिया है उसको हमें x bar y bar के form में लिखना था तो हमने दोनों equations को x bar y bar के form में लिख लिए बस यहां से हमें x bar y bar find out करना है तो therefore x bar हम यहां निकाल लेंगे x bar हमें मिल रहा है 13 and y bar हमें मिल रहा है 17 अभी हमने यहां directly लिख लिया है लेकिन अब यह कैसे solve किये तो यह हमने directly calculator में solve किया है हमें answer मिला है 13 and 17 अगर आपको exam में calculator allowed है तो आप exam में calculator में directly यह दोनों equations put करके आप इसको simultaneously solve कर सकते है तो आपको x bar y bar मिल जाएंगा अगर exam में calculator allowed है तो calculator का use करना लेकिन अगर exam में calc allowed नहीं है तो फिर आप यह दोनों equations को manually solve करना manually solve करके भी आपका यही answer आएंगा manually solve करते हैं समय दो method आएंगा पहला है substitution method उसके थुरू भी आप निकाल सकते हैं दूसरा है elimination method दोनों के थुरू जो है वो same answer आता है अब आपके college में आपको कौनसा method follow करने के लिए कह रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है same answer आएंगा अभी हमने यहां directly लिख लिए है x-bar vibar वैसे इसके पहले already हमने number of problems में substitution method से कैसे solve करते हैं वो बताये थे elimination method से भी बताये थे और calculator में यह simultaneous equations कैसे solve करते हैं उसके उपर भी हमने special video बनाया हुआ है already वो video आप देख सकते हैं उसका link हमने आज के video description में दे दिया है वो video आप देख लिजे तो x-bar vibar मिल गया it means first bit mean values of x and y find out करने के लिए जो कहा था वो हमने find out कर लिया है first bit यह solve हो चुका है ठीक है आगे बढ़े चलो आगे चलते हैं next क्या find out करना है coefficient of correlation between x and y it means coefficient of correlation को r से show करता है वो हमें यहाँ पर find out करना है कैसे find out करेंगे जरा आप इसको देहन से देखो तो यह हो गया first bit जो हमने solve किये और अब देखो यहाँ पर second bit स्टार्ट हो रहा है तो second bit में हमें coefficient of correlation find out करना है तो यह जो equation number 1 है ना यह equation number 1 यह equation number 1 को हम कुछ अलग तरह से लिखेंगे मतलब यहाँ पर ऐसा हम यहाँ पर y को left hand side में रख देंगे x और 66 को उधर shift कर देंगे ठीक है तो ऐसा हो जाएंगा 10 y equal to 8 x plus of 66 यह देखो ठीक है अब पूरे equation को 10 से divide करो तो यह हो जाएंगा y equal to 8 x by 10 plus 66 by 10 ऐसा ठीक है थोड़ा सा इसको divide करो so y is equal to यह हम यहाँ लिख लेंगे 0.8 x plus 6.6 ठीक है तो यह हमने पहला equation बना लिए इंडरेक्ली हम क्या कर रहे है regression line y on x and x on y की equation बना रहे यह हो गया regression line y on x का equation जिसके left side में y है और right side में x है regression line y on x अब चलो regression line x on y की equation बनाते हैं वो हम equation number 2 से बना सकते हैं देखो यह equation number 2 है उसके left hand side में अब हमें x रखना पड़ेंगा और right hand side में y को shift करना पड़ेंगा 40 x is equal to 18 y plus of 214 अब इसको 40 से divide करो तो x is equal to 18 by 40 of y plus of 214 by 40 ठीक है calculator अगर allowed है तो आप यहां पर calzika use करो कोई दिक्कत नहीं है 18 by 40 तो यह आ चुका है 0.45 y plus 214 by 40 और यह एंगा 5.35 ठीक है तो finally हमने regression line x on y की equation भी यहां तयार कर लिए ठीक है यह regression line y on x और यह regression line x on y यह काफी important रहेंगा क्योंकि इसका use करके अब आगे हमें क्या find out करना है coefficient of correlation r find out करना है और यहां पर आप देख सकते हैं यह जो आपने दो equation बनाए ना उसमें से पहले यह जो equation है यहां पर 0.8 है वो 0.8 क्या है तो 0.8 है regression coefficient y on x और यहां पर 0.45 है वो क्या है यह है regression coefficient x on y ठीक है तो चलो अब इसका हम use करने वाले हैं ठीक है इसको उपर करेंगे और यहां पर solve करेंगे ठीक है तो देखते हैं regression coefficient कैसे हम यहां use करेंगे तो हम यहां लिख लेंगे regression coefficient y on x is तो वो क्या होता है regression coefficient y on x होता है r sigma y by sigma x is equal to यह है यहां पर 0.8 तो हम यहां लिख लेंगे 0.8 regression coefficient y on x ठीक है यह हमने लिख लिए r sigma y by sigma x that is 0.8 यह important है और बिल्कुल इसी तरह से regression coefficient x on y है जो हमको उधर से equation से मिलने वाला है तो वो हम यहां लिख लेंगे तो यह r sigma x by sigma y है तो यह है 0.45 ठीक है तो regression coefficient x on y and y on x दोनों हमने यहां पर mention कर लिया है ठीक है अब यह equations मिली है इसको equation number a and b कहो यह equation number a है यह equation number b है अब क्या करो यह दोनों equations को multiply कर लो ठीक है LHS plus LHS RHS plus RHS so equation number a into equation number b दोनों equation को multiply करो left hand side plus left hand side into left hand side so यह हो जाएंगा r square ठीक है ना आप चाहें तो step wise कर लो r sigma y by sigma x into r sigma x by sigma y यह हो गया left hand side into left hand side right hand side into right hand side so 0.8 into 0.45 तो left hand side में हो जाएंगा r square और right hand side में यह 0.8 into 0.45 कर लेंगे तो यह आजाएंगा 0.36 ठीक है और इसका under root कर लेंगे तो r का value हमें मिल जाएंगा 0.6 so finally coefficient of correlation between x and y find out करने के लिए जो कहा था यह हमने वो find out कर लिए question में लिका था find the coefficient of correlation between x and y तो वो हमने find out कर लिए small r that is the coefficient of correlation between x and y is 0.6 यह हमें मिल चुका है और यहां पर यह हमारा second bit यहां पर find out हो चुका है आप चाहें तो यहां statement में side में लिख सकते हैं तो यह हमने statement में यहां लिख दिया है कि therefore coefficient of correlation between x and y is 0.6 यह हमने इस तरह से statement में लिख लिए है ठीक है second bit भी हमने solve कर लिए उमिद करते हैं आपको 2 bits समझ में आया होंगे कैसे solve हुआ है चलो आगे बढ़ते हैं 3rd bit के तरफ अब आप समझ गया होंगे exam में यह type के problem क्यों exam में solve कर नहीं पाते number of students क्योंकि इस तरह का confusion हो सकता है number of students को क्योंकि उनको लगता है कि coefficient of correlation and regression के एक ही type के problem exam में आते हैं जिसमें हमेशा x or y का data दिया होता है नहीं ऐसा नहीं है यह type के problem भी exam में आते हैं तो आपको इसकी भी अच्छी कासी preparation करना चाहिए और इसमें ज्यादा नहीं है इसमें 2-3 बस problem है इसमें बहुत ज्यादा x तो यह क्या है यह variance of x है यहाँ पे जैसे variance of y find out करना है यह वो दिया है variance of x दिया है तो एक काम करेंगे variance of x से यानि sigma square x से पहले sigma x निकालेंगे फिर वो sigma x से हम sigma y निकालेंगे वही हमारा third bit का answer हो जाएंगा ठीक है तो चलो हम यहाँ पे अब solve करेंगे next bit यहाँ पे given क्या दिया हुआ है given दिया है sigma square x is 9 दिया है sigma square x 9 दिया है so therefore sigma x हो जाएंगा 3 sigma x हो गया 3 और अब equation number a के तरफ देखो equation number a यह देखो equation number a इसको हम लेके solve करेंगे equation number a से हमें पता चलता है कि r sigma y by sigma x है 0.8 तो यहाँ से आप sigma y निकाल सकते हैं so therefore sigma y equal to यह हो जाएंगा r यह हो जाएंगा 0.8 into sigma x by r ठीक है बस values put up करो तो यह हो जाएंगा 0.8 into sigma x याने 3 और r याने 0.6 जो हमने find out की है ठीक है so यहाँ पर हमें sigma y मिल जाएंगा so sigma y के आएंगा so हम यहाँ लेकलेंगे 0.8 into 3 divided by 0.6 तो यह आजाएंगा 4 so हमें sigma y यहाँ पर मिल चुका है sigma y याने 4 याने standard deviation of y question में जो find out करने के लिए कहा था question में कहा था ना third bit find out करो standard deviation of y find out करने के लिए कहा था याने sigma y find out करने के लिए कहा था तो variance of y यानि sigma square y ठीक है ना तो हम यहां लिख लेंगे variance of y यानि ही sigma square y ठीक है बस sigma का square कर लो तो sigma square y यानि यहां पे 4 का square तो यह हो गया 16 तो finally sigma square y हमने निकाल लिए यानि variance of y हमने find out कर लिए यह आया है 16 और इस तरह से question में जो कुछ भी find out करने के लिए कहां था वो हमने find out कर लिए और finally problem यही पर complete हो गया देखो एक बार इसको छोटा कर लेते हैं एक single screen में तो यह सब कुछ नहीं आएंगा लेकिन आपको समझा के देते हैं एक बार कि हमने किस तरह से solve किया है क्योंकि number of students exam में जैसा हमने कहां कि solve कर नहीं पाते हैं तो सबसे पहले जो two lines of regression दिये थे उसको हमने यहां लिख लिए और हमने यह statement लिखे है यह statement आपको exam में भी लिखना चाहिए exam में जब आप यह problem solve करोंगे तो ऐसा statement आप यात करके चले जाओ घर से practice करके चले जाओ यह statement आपको हर problem में ऐसे problem में लिखना है और given equation जो xy के form में दिये थे वो x bar y bar के form में लिख लो और यहां पर आपको x bar y bar find out करना है options बता दिये या तो calculator का use करो या तो manually solve करो ठीक है और अगर यह हो गया इसके बाद आपको coefficient of correlation find out करना है तो equation number 1 से regression line y on x की equation मना हो regression line x on y की equation मना हो दोनों से फिर हमे regression coefficient y on x मिलेंगा x on y मिलेंगा ठीक है इस तरह से और यह देखो regression coefficient y on x यह x on y इनको हमने multiply किये तो हमें r मिल गया यहने coefficient of correlation और उसके बाद जो solve करना था वो बहुत आसान था standard deviation of y निकलना था तो यह हमने निकले ठीक है ना by using the relation equation number 1 से और फिर variance of y निकलना था तो यह आसाने से निकल लिए problem यही पर complete हो गया I hope आपको यह पूरा problem कैसे हमने solve किया है सब कुछ समझ में आया होगा यह problem आपको अपनी practice book में जरूर से जरूर solve करके देखना चाहिए जैसा हमने कहा था काफी important problem है exam में अगर अब आया तो आपको solve करते आना ही चाहिए आपको full marks मिल जाएंगे तो यह था coefficient of correlation and regression line यह topic का problem number 10 इसके पहले के 9 problems वो भी आप study कर लिजे और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी number of problems study करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से practice हो जाए तो मिलते हैं next video में thanks for watching this video